So now IDFC first bank, अब देखिए काफ़ी बार मैंने अभी आपको बात बताई और यहाँ पर टेक्निकल जो है ना, जो लेवल्स मैंने आपको बताए थे कि छप्पन रुपये ऊपरी में पच्चीस पैसे और नीचे में पचपन रुपये पचास पैसे, इन लेवल्स को क्रॉस कर पाना बहुत टफ है IDFC first bank के लिए। और लगातार बहुत टाइम हो गया कोशिश करते करते, इस रेंज में जैसे ही जाता है पचपन रुपये पचास पैसे के ऊपर, वो धक्का मारकर वो वापस पचपन रुपये तक आ जाता है। तो ऐसा कब तक चलता रहेगा, क्या करना चाहिए यहाँ पर, क्या कोई बड़ा यहाँ पर जो है गिरावट आने वाली है, बड़ा उछाल आने वाला है, इस पर डिटेल में बात करेंगे। तो ये ये रहा आज का चार्ट और देखिए पचपन रुपये पाँच पैसे, पचपन रुपये के आसपास की क्लोजिंग है। और यहाँ पर अगर आप देखो तो आज भी ये स्लिप हो चुका है। ये है आपका इकतीस मार्च, इकतीस मार्च और इकतीस मार्च से अब तक आज छः अप्रैल है और इसने बहुत बार कोशिश की है, कई बार कोशिश की है, लेकिन ये क्रॉस नहीं कर पाया। पचपन रुपये पचास पैसे जैसे ही क्रॉस करता है ये सेलिंग आ जाती है, ये टॉप बन जाता है पचपन रुपये साठ पैसे, पचपन रुपये पैसे पैसे के आसपास। तो कुल मिलाकर ये है कि जो एक रेजिस्टेंस लेवल है पचपन रुपये पचास पैसे और छप्पन रुपये पच्चीस पैसे, ये एक रेजिस्टेंस लेवल, एक रेंज बनी हुई है और ये रेंज को क्रॉस नहीं कर पा रहा IDFC first bank का स्टॉक। तो देखिए फर्स्ट बैंक का स्टॉक मतलब अगर हम कहें ना बैंकिंग स्टॉक्स जो है ना, या कोई भी स्टॉक है, वो स्टॉक्स जो है वो अलग वर्क करते हैं, ठीक है ना। उनके अंदर टेक्निकली यहाँ पर जो है बहुत सारी चीज़ें देखी जाती हैं, लेकिन फंडामेंटल स्टॉक के स्ट्रॉन्ग है, इसमें कोई शक की बात नहीं है। और वो अगर यहाँ पर कोई गिरावट भी आती है या कोई बड़ा उछाल भी आता है तो वो ऐसा नहीं है कि फंडामेंटल्स को कुछ चेंज कर देंगे बहुत ज़्यादा, तो ऐसा कुछ भी नहीं होगा। तो सबसे पहली बात, अगर ये रेंज क्रॉस कर देता है तो क्या होगा, छप्पन रुपये पच्चीस पैसे के ऊपर क्लोजिंग अगर दे रहे हैं तो फिर क्या वो एक बेहतरीन क्लोजिंग है? जी हाँ, आपको नेक्स्ट डे भी यही देखना है कि क्या ये छप्पन रुपये पच्चीस पैसे के ऊपर क्लोजिंग दे रहा है, क्योंकि सेकंड डे कई चार्ट्स हैं आपके, कई ऐसे चार्ट्स हैं जिसमें आपको देखने को मिलेगा कि एक बार इंपॉर्टेंट लेवल क्रॉस करने के बाद, एक दिन पहले इंपॉर्टेंट लेवल क्रॉस किया, नेक्स्ट डे लगता है कि हाँ भाई आज निकल जाएगा, आज इसमें तेज़ी आएगी, और नेक्स्ट डे टॉप बन जाता है उसका, और टॉप बनकर उस रेंज को तोड़कर, उस लेवल को तोड़कर नीचे आ जाता है और फिर सेलिंग आने लगती है। तो इसके लिए नेक्स्ट डे सेकेंड डे भी कंफर्मेशन आपका होना चाहिए और वो कंफर्मेशन मिल जाए, अगर ये छप्पन रुपये पच्चीस पैसे के ऊपर क्लोजिंग दे जाए तो फिर आप ये समझिएगा कि IDFC first bank में कहीं ना कहीं एक अच्छा खासा तेजी का चांसेस बहुत ज़्यादा बन रहे हैं। नीचे में कहाँ पर, नीचे में ध्यान रखिए बावन रुपये बीस पैसे, बावन रुपये बीस पैसे पहला, दूसरा, ये सेकंड टाइम यहाँ पर जो हुआ था ना वो बावन रुपये बीस पैसे से ही घूम गया था। तो कहीं ना कहीं यहाँ पर जो है ना, और ये 2023 दिसंबर के आसपास की बात है, पहली बार यहाँ पर बावन रुपये बीस पैसे आया, घूम गया स्टॉक में साठ के ऊपर की तेजी होगी।
वापस आया उन्हीं लेवल्स के आसपास घूम गया, लेकिन इस बार घूमना जो है ना वो बहुत तेज़ी से ऊपर नहीं घूमा, वो वहीं पर टहल रहा है IDFC first bank. पचपन रुपये का, छप्पन छप्पन रुपये पच्चीस पैसे, पचपन रुपये पचास पैसे एक रेंज को रेजिस्टेंस मानकर बैठा है। तो ऐसे में अगर कोई बाई करने के लिए बैठा है, वो बेचारा क्या करे, IDFC first bank के अंदर कोई तेज़ी भी नहीं हो रही है, कुछ लेवल भी क्रॉस नहीं हो रहे, ऐसे में बाई करना भी थोड़ा सा टफ है। जी हाँ, यहाँ पर दो सिनेरियो हो सकते हैं, या तो ये छप्पन रुपये क्रॉस कर दे और अगर ये नहीं करता है, रेजिस्टेंस खा खा कर यहाँ पर जो है नीचे रहता है और मार्केट के अंदर कोई बड़ी बिकवाली आ गई, तो फिर आप ये समझिएगा कि ये बावन रुपये बीस पैसे तक जा सकता है। फिर वहाँ पर आपको एक बार चांस मिलेगा बाई करने के। तो या तो आप ये सिनेरियो देखिए, ये यहाँ पर ऐसा हो सकता है, या फिर ये छप्पन रुपये पच्चीस पैसे क्रॉस कर कर चलना स्टार्ट कर दे, तब यहाँ पर बाई करना ठीक रहेगा। इससे रेजिस्टेंस लेवल पर तो बाई करना कोई मतलब है नहीं। ये पचास पैसे पचहत्तर पैसे का जो डिफरेंस है, ये यहाँ पर जो है ना इसको रोक कर रखे तो यहाँ पर लेने का भी कोई फ़ायदा नहीं है और यहाँ पर जो है बेचने का भी कोई फ़ायदा ज़्यादा है नहीं। सो अगर किसी को ऐड करना है, या तो वो छप्पन रुपये पच्चीस पैसे निकलने का वेट करे, या फिर यहाँ पर जो है बावन रुपये बीस पैसे का वेट करे, क्योंकि अगर इतने बार रेजिस्टेंस खाया और अगर ये नहीं निकल पा रहा है तो फिर कहीं ना कहीं यहाँ पर जो है सेलिंग आ जाएगी और सेलिंग बावन रुपये बीस पैसे तक ला सकती है। तो यहाँ पर अगर कोई नया खरीदार है तो इन लेवल पर ध्यान रखिए, और अगर कोई किसी को एवरेज करना है तो बैठो अभी, ये बावन रुपये बीस पैसे अगर दिखता है तो देखिएगा, और ये और देखिएगा कि क्या ये बावन रुपये बीस पैसे टिक रहा है या नहीं, ये सबसे बड़ी बात है। ये बावन रुपये बीस पैसे अगर आता भी है तो क्या यहाँ पर इस लेवल पर टिक रहा है, बिकॉज ये रहा, ये कहीं ना कहीं बावन रुपये बीस पैसे, आप ये समझिएगा बावन रुपये इक्यावन रुपये पैंतीस पैसे, बावन रुपये बीस पैसे, ये आपका एक तरीके से ना एक सपोर्ट की तरह काम करेगा। इक्यावन रुपये पैंतीस पैसे और बावन रुपये बीस पैसे, ये जो लेवल है ना इक्यावन रुपये पैंतीस पैसे मैं लिख देता हूँ, इक्यावन रुपये पैंतीस पैसे ये रहा, बावन रुपये बीस पैसे ये रहा। तो ये एक नीचे में रेंज है जो कि बनी हुई है कि यहाँ पर अगर आता है तो इसे पुश कर कर ऊपर यहाँ पर जो है लाया जाएगा, तो ये एक रेंज है। लेकिन अगर ये बावन रुपये तीस पैसे और बीस पैसे और इक्यावन रुपये पैंतीस पैसे अगर ये लाए रेंज जो है ना ब्रीच हो जाती है तो फिर IDFC first bank लिए ये अच्छा सिग्नल नहीं रहेगा। और जो कि मैं आपको बता भी चुका हूँ, एक गैप छूटा है सैंतीस रुपये सत्तर पैसे के आसपास। तो अगर बैंकिंग में कोई बड़ी गिरावट आती है तो और उसके अंदर ये लेवल टूट जाते हैं IDFC first bank के, तो पॉसिबल है कि एक बड़ी गिरावट हमको दिखे। लेकिन सिनेरियो अचानक से चेंज हो गए हैं मार्केट के अंदर और सिनेरियो हर चीज़ पॉजिटिव नज़र आ रही है, लेकिन एक्चुअली में ऐसा नहीं है। निफ्टी को, बैंक निफ्टी को पुश कर कर काफ़ी ज़्यादा ऊपर लाया गया। मैं आपको बैंक निफ्टी का भी चार्ट दिखाता हूँ। कल मैंने बैंक निफ्टी के ऊपर बात करी तो बैंक निफ्टी का एक गैप छूटा था, ये रहा गैप, और ये ऑलमोस्ट thirty eight thousand five hundred के आसपास का ये लेवल है और अभी हम फोर्टी वन थाउजेंड पे, ये गैप छूटा था forty one thousand two hundred seventy seven तक का एक गैप था।
वो गैप फिलिंग के लिए ऊपर आना था। अगर ये सारी चीज़ें ठीक है, जो कि गणित अभी तक ठीक बैठ रही है, अगर ये सारी चीज़ें ठीक है तो इकतालीस हज़ार दो सौ सतहत्तर का लेवल जो है ना वो पार करना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल होगा निफ्टी के लिए, निफ्टी बैंक के लिए। और अगर ये निफ्टी बैंक अगर क्रॉस कर जाता है इस लेवल के ऊपर अच्छे से चलने लगता है तो फिर बैंकिंग में एक अच्छी खासी तेज़ी भी बन सकती है। अदरवाइज़ अगर ये यहाँ से सेलिंग स्टार्ट हो गई, क्योंकि नीचे भी एक गैप छूटा है thirty nine thousand nine hundred thirteen के आसपास का, यानी कि एक हज़ार पॉइंट नीचे, ठीक है, तो अगर ये सेलिंग आती है तो फिर उसमें बैंकिंग स्टॉक ना पिसते हुए दिखाई देंगे। सो, अभी एक गैप तो फिल हो चुका है इस हिसाब से, एनालिसिस के हिसाब से। अब नीचे में गैप है, तो अगर बैंक निफ्टी यहाँ पर, निफ्टी बैंक अगर यहाँ पर घूमना स्टार्ट कर देता है नीचे की ओर और तेज़ी से नीचे जाता है तो फिर वो कहीं ना कहीं वो इकतालीस हज़ार की ओर जाने की कोशिश करेगा। ऐसे में बैंकिंग स्टॉक्स में गिरावट हुई तो ध्यान रखिएगा IDFC first bank के ऊपर। बाकी ये एक रेस है IDFC first bank versus Federal Bank, और ये रेस आगे जारी रहेगी और कौन बनेगा नेक्स्ट, नेक्स्ट लार्ज कैप, तो ये रेंज, रेस जो है ना वो जारी रहेगी। अब कोई भी बने, लेकिन अगर कोई लार्ज कैप बनता है तो दूसरा वाला भी लार्ज कैप बनेगा, भले ही उतना बड़ा नहीं बन पाए लेकिन एक बनेगा। तो Federal Bank versus IDFC first bank, ये फ्यूचरिस्टिक रेस है और बैंकिंग में कौन बनेगा, कौन जगह लेगा ऐसे ऐसे बैंक, कोटक बैंक की, ये देखना है। ये दोनों स्टॉक्स आपके सामने रहे। सो उम्मीद है आपको ये बात अच्छी लगी होगी। IDFC first bank के फंडामेंटल पर कोई असर नहीं है, क्वार्टरली रिजल्ट आने वाले हैं क्यू फोर के, एनुअल रिपोर्ट आने वाली है, तैयार रहिए। वो सारी चीज़ें चेंज करेगा, ना कि ये टेक्निकल्स। टेक्निकल्स तो सिर्फ कुछ टेम्परेरी यहाँ पर जो है ना आप कहें तो आप देखें अगर तो उस हिसाब से चलते हैं, लेकिन जो लॉन्ग टर्म है वो फंडामेंटल मैटर करते हैं। तो अगर आपके फंडामेंटल अच्छे हैं और स्टॉक नीचे जा रहा है, कोई बात नहीं है, वो स्टॉक चलेगा अगर उसके फंडामेंटल अच्छे हैं। आपका क्या कहना है IDFC first bank पर, प्लीज़ कमेंट सेक्शन में कहिए। और अब देश में वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।